तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ पेमेंट करने का एक ऐसा तरीका जिसके बारे में शायद बहुत ही कम लोग यहाँ पर जानते होंगे और जिसको जानने के बाद आपको भी ये तरीका बहुत ही पसंद आएगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि आजकल जो पेमेंट का तरीका है वो बदल गया है, कैशलेस हो गया है और आप किसी भी चीज़ की पेमेंट करने के लिए आप यूपीआई पेमेंट्स का ऑप्शन यूज़ करते हैं। कहीं भी आप कुछ भी ख़रीदारी करते हैं या रेस्टोरेंट जाते हैं, कुछ खाते पीते हैं तो उसका बिल भी आप यूपीआई के माध्यम से पे करते हैं, जो कि बहुत ही आसान होता है और आपको उसमें किसी भी तरीके से कैश की झंझट नहीं होती है। बट ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी कई बार ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती हैं जिनके कारण आपका UPI Payment सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। अब मान के चलिए आप किसी रेस्टोरेंट गए हुए हैं और आपने कुछ खाया हुआ है और आपके पास कैश नहीं है, लेकिन आप ये सोचते हैं कि उसका पेमेंट आप यूपीआई के माध्यम से कर देंगे और जब आप पेमेंट करने जाते हैं तो उस कंडीशन में या तो आपका बैंक का सर्वर डाउन हो जाता है या तो आपका पेमेंट फंस जाता है, तो उसका बिल आप पे नहीं कर पाते हैं और काफ़ी परेशानियों का सामना आपको करना पड़ता है। साथ ही साथ UPI Payment का एक और प्रॉब्लम है कि इसके लिए कुछ चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए और उसके अलावा एक यूपीआई ऐप आपके मोबाइल में होना चाहिए और तीसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आपके पास इंटरनेट होना बहुत ज़रूरी है। बट अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये चीज़ें अगर आपके पास ना हो उसके बाद भी आप इसका UPI Payment आप कर सकते हैं, वो भी अपने कीपैड फ़ोन से ही, तो शायद ये सुन के आपको थोड़ा सा अजीब लगे, बट हाँ दोस्तों ये सच है। आप इसका यूपीआई जो पेमेंट होता है वो बिना एंड्रॉयड फ़ोन, बिना इंटरनेट और बिना किसी यूपीआई ऐप के भी अपने मोबाइल से कर सकते हैं, चाहे वो आपका एंड्रॉयड फ़ोन हो या फिर आपका कीपैड फ़ोन हो। तो आज हम यही जानने वाले हैं कि किस तरह से आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों इस पेमेंट का एक और बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें पेमेंट कभी आपका फंसता नहीं है। कभी अगर कुछ सर्वर प्रॉब्लम चल रही है बैंक की तो आप इसी माध्यम से पेमेंट करें, 110% आपका पेमेंट हो जाएगा। दोस्तों इस माध्यम से पेमेंट करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि आपके पास एक यूपीआई आईडी होना चाहिए और अगर आपके पास यूपीआई आईडी क्रिएट नहीं है तो आप सबसे पहले इसको क्रिएट करेंगे और इसका यूपीआई आईडी आप अपने फ़ोन से ही क्रिएट कर सकते हैं। यूपीआई आईडी क्रिएट करने के बाद आपको एक नंबर कॉल करना है। नंबर मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, स्टार डबल नाइन हैज़, और इसके बाद आपको इस पर कॉल करना है। फिर यहाँ पर एक मैसेज आएगा, welcome to star double nine hash, इसको ओके आप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके पास एक रिप्लाई मैसेज आएगा। तो देखिए यहाँ पर रिप्लाई मैसेज हमारे पास आ चुका है। अब यहाँ पर ये आपसे बोल रहा है select option State Bank of India. हमने जो यूपीआई आईडी क्रिएट किया हुआ था वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का किया हुआ है। अब यहाँ पर ये बहुत सारे आपके सामने ऑप्शंस दे रहा है, जैसे कि सेंड मनी, रिक्वेस्ट मनी। यहाँ से आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं मनी किसी से आपको लेना है, अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं, अपनी प्रोफाइल देख सकते हैं, पेंडिंग रिक्वेस्ट देख सकते हैं, ट्रांजैक्शंस देख सकते हैं और यूपीआई पिन भी यहाँ से आप क्रिएट या चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फ़िलहाल यहाँ पर हम सेंड मनी पर वन यहाँ टाइप करते हैं और सेंड करते हैं। अब आपको पैसे किस माध्यम से ट्रांसफ़र करना है, मोबाइल नंबर से, यूपीआई आईडी से या सेव्ड बेनिफिशियरी से या आईएफएससी कोड और अकाउंट नंबर, तो इन सभी माध्यम से आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपना जो नेट है वो ऑन नहीं किया है, मैं विदाउट इंटरनेट इसका पेमेंट करके आपको दिखा रहा हूँ। आप मोबाइल नंबर, यूपीआई आईडी किसी में भी पेमेंट भेज सकते हैं, बट फ़िलहाल यहाँ पर मैं आईएफएससी कोड और अकाउंट नंबर से यहाँ पर पेमेंट भेज रहा हूँ, जिसमें आपको मैं डिस्प्ले कर सकूँ कि मैंने जो पेमेंट यहाँ से सेंड किया है वो रिसीव हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए यहाँ पर हम फाइव टाइप करके सेंड करते हैं। उसके बाद देखिए ये आपसे पूछ रहा है enter IFSC code of your beneficiary, तो यहाँ पर हम आईएफएससी कोड डालेंगे। उसके बाद आपको इसको सेंड करना है। Enter the complete account number of beneficiary, तो यहाँ पर जो अकाउंट नंबर में आप अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो अकाउंट नंबर यहाँ पर आप डाल देंगे। अकाउंट नंबर डाल देने के बाद आपको यहाँ पर सेंड बटन पर क्लिक करना है। अभी आपसे पूछ रहा है एंटर अमाउंट इन रुपीज़, इसका अमाउंट कितना अमाउंट यहाँ पर आप भेजना चाहते हैं। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर एक रुपये आपको भेज के दिखाता हूँ और यहाँ से सेंड करता हूँ। एंटर अ रिमार्क, यहाँ पर देखिए एक बढ़िया ऑप्शन ये है कि जैसे आप यूपीआई ऐप से रिमार्क्स वहाँ पर डालते हैं तो यहाँ पर भी आप डाल सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर डाल दिया ओके, उसके बाद यहाँ पर सेंड बटन पर मैं क्लिक करता हूँ। तो देखिए यू आर पेइंग टू, एक बार आपको ये रिव्यू भी कराता है, you are paying to this account number and this IFSC code, जो आपका अमाउंट है वो भी यहाँ पर डिस्प्ले कर रहा है। उसके बाद ये आपसे बोल रहा है enter UPI pin to proceed, तो यहाँ पर अब आपको अपना यूपीआई पिन डाल देना है और उसके बाद सेंड बटन पर क्लिक करना है। यूपीआई पिन डालने के बाद ये देखिए आपसे आपके पास एक मैसेज यहाँ पर आया हुआ है, your payment to this account number and this IFSC code for rupees one is successful. इसकी एक रेफरेंस आईडी भी आपके पास आ चुकी है। तो देखा आपने ये पेमेंट हमारा यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया है। देखिए यहाँ पर एक मैसेज भी आ गया हमारा बैंक की ओर से कि एक रुपये यहाँ पर रिसीव हो गया है, आप देख सकते हैं। फिलहाल इसको हम यहाँ से एग्जिट कर देते हैं। एग्जिट करने के बाद देखिए एक बार मैं आपको वापस से दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो नोटिफिकेशन आया हुआ है ये मेरा ही बैंक है, मेरा ही अकाउंट है और इस पर एक रुपये का जो ट्रांजैक्शन हमने किया था वो सक्सेसफुल हो गया है। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके बहुत काम आई होगी और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मैं आगे भी इसी तरह के अच्छे वीडियोस आपके लिए लाता रहूँ।